Hi friends, welcome to my channel. तो चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ कि बिना तेल का कैसे आप scrumbul egg बनाओगे। बहुत ही आसान तरीका है, तो लेट्स स्टार्ट. तो देखिए हमने यहाँ पर दो अंडे लिए हैं, एक tablespoon butter, one tablespoon milk, half teaspoon pepper and one teaspoon salt. अब देखिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को एक साथ मिला के अच्छे से बीट कर लेंगे। इसमें हमें अच्छे से बीट कर लेना है, बहुत ही अच्छी तरह से इसे बीट कर लेना है। ये इसमें कोई भी तेल नहीं लगता है और हम इसे डायरेक्ट पैन में भी स्क्रम्बल नहीं करेंगे। बहुत ही झटपट आसान से बन जाता है और हेल्दी भी है क्योंकि लो ऑयल है, बस बटरी लगता है इसमें और एक बटरी फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी एंड इजी होता है। तो देखिए मैंने स्टोव को ऑन करके पैन के ऊपर ये जो मिक्सर है इसको मैंने एक का मिक्सचर है उसे हमने बैठा दिया है। इसे डायरेक्ट नहीं बनाना है, बस आपको पैन के ऊपर बनाना है। पाँच मिनट लगता है इसे बनाने में। बहुत ही आसान तरीका है, कम इंग्रेडिएंट्स है एंड टेस्टी है और हेल्दी भी है। ये देखिए ये बटर मेल्ट होने लगे हैं, आहिस्ता आहिस्ता ये फॉर्म में आने लगे हैं। आ, मतलब दो तीन मिनट में बस ये रेडी हो जाएँगे। बीच बीच में इसको हिलाते रहना है। ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही आइडियल है। आप ब्रेड बटर ब्रेड के साथ सर्व कर सकते हो, ब्रेड बटर के साथ, इवन आप चपाती के साथ भी मॉर्निंग के नाश्ते में आप सर्व कर सकते हो। अब देखो ये कितना फ्लफी हो गया है एंड कलर भी वाइट हो गया है, मतलब ये फॉर्म में आ गया है। अब इसे हम थोड़े से हिला लेंगे। देखिए ये पूरा बन चुका है स्क्रम्बल। अब इसको थोड़ा सा हिला के हम ये सर्व करने के लिए पूरा रेडी है। देखिए ये बन चुका है। बहुत ही कम मसाले में, बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही हेल्दी scrumbul egg. तो चलिए हम ब्रेड के साथ सर्व करते हैं। एंजॉय करो, खुश रहो। Thank you.